आज इस देश में एक बहुत बड़ी समस्या है कि प्रोफेशनल कॉलेजिस में एड्मिशन्स की क्योंकि सारी जगे व्यापम जैसे घोटाले कॉलेज के एड्मिशन्स में प्रोफेशनल कॉलेजिस के एड्मिशन्स में सिर्फ मध्य प्रेश में ही नहीं पूरे देश में देखे जा रहे हैं यू पी में करीब करीब हर राज में उसी तरह से सरकारी नौकरियों में जो भड़तिया होती है जो उपर के स्तर की भी जो की स्टेट पब्लिक सर्विस कमिशन करती है या जो नीचे के स्तर क्लास 3 क्लास 4 की सब में इतनी बेमानी इतना भ्रष्टाचार है कि भूस दिये बगैर सरकारी नौकरी मिलना करीब-करीब नामुम्किन हो गया है इसके लिए बहुत सारी चीजें करने की जरुवत है सबसे पहली बात तो यह जो एड्मिशन्स का सिलसिला है प्रोफेशनल कॉलिजेस लगिरा में उसमें पारदर्षता लाने की जरुवत है। आजकल जो एक्जाम लिये जाता है, जो पेपर होता है, वह भी सार्वजनिक नहीं किया जाता है। उसके बाद जो उसकी आंसर कीज होती है वो सारवजनिक नहीं करी जाती है। इंटर्व्यूस के कई बार बहुत सारे माक्स दिये जाते हैं और इंटर्व्यूस के माक्स बेमानी से भेदबाव के हिसाब से भरष्टाचार के आधार पर दिये जाते हैं। इस सब को सुधारने की जरुवत है, इंटर्व्यू के मार्क्स बहुत कम करने की जरुवत है, इसमें पूरी पारदर्शता लाने की जरुवत है, जो ये संस्था हैं, जैसे व्यापम था मद्यप्रदेश में, यूपी पब्लिक सर्विस कमिशन है, बाकी सारे स्टेट पब्ल दर्श्टा लाने की जरुवत है, इन की इनमें जो लोग तेनात होते हैं वो ठीक से उनका चैन होना चाहिए, एक स्वतंत्र संगठन द्वारा उनका चैन होना चाहिए और उनके कामकाज में पूरी पार्धर्श्टा होनी चाहिए, इस पर स्वराज अभियान एक बड़ा अं झाल